नमस्कार, मैं हो ससी, आए जार्खन की टॉप 25 पर्मुख खबर जानते हैं महतो ने बताया है कि धनबाद से सपनन मोदक, सिंद्री से उसादेवी, टुंडी से मोतिलाल महतो, बोकारोज से सरोज कुमारी के अलावा, मांडर से गुना भगत, राजधनवार से राजदेश रतन, कोडारमा से मनोज यादव बरही से कृष्ण यादव बरकटा से महेंद् मंडल को टिकर देने का एलान किया गया है, इसके अलावा हजारी बाग से उदाय महता, डाल्टेन गंस से अनिकेत महता, गोड़ा से परिमल ठाकूर, गांडे से अकिल अक्तर उर्फ रिजवान, और खरसावा से पांडू राम हिंबरू के नाम की खोषना की गई है, महतो न कहा एकिवे दो सीटों से चुनाव लड़ेंगे, फिल हाल इस पर निन अभी नहीं हुआ है, दूसरी सीट के लिए गोमिया, बेरमो या मांडू का चुनाव किया जा सकता है, उन्होंने कहा एकिवे बागमारा से भी चुनाव लड़ सकते हैं, गोगो दीदी योजना से 25 ल रासी दी जाएगी, परदेश भाजपा ने 5 अक्टूबर से इसके लिए बूथ अस्तर पर अभ्यान भी चलाया था, बता दे कि राज में करीब 29,000 बूथ है, सभी बूथ पर 100 फरम भरवाने का लक्ष रखा गया था, गुरु आर्गो परदेश का रियाले से इसकी जीलों से प्राप्त इंपूट के अधार पर पार्टी का मनना है कि करीब 25,000,000 फरम भरे जाए हैं, अब इधान सभा परभारी इन भरे गए फरम को परदेश करेले मिजामा करेंगे, डाता इंट्री के बाद भाजपा की तरफ से इन महिलाओं के मोबाईल पर एक धन्यवा करवाने की परकिरिया जाई रखने को कहा था, भाजपा अगर वापस जेल में डाल दे तब ही संघर्स करेंगे, सियम हेमन्त, मुख्य मंत्री हेमन्त सुयन ने गूरवार को भाजपा और के इंद्र सरकार पर करारा परहार किया है, उन्होंने एक स्पोष्ट के मादम से नि जार्खन का हक मांगेंगे, हेमन्त सुयन ने कहा है कि आज भाजपा ने जार्खन में केंद्र से लेकर राज तक अपनी पूरी ताकत लगा रखी है, ताकि किसी तरह हेमन्त सुयन को राष्टे से हटा सके और फिर जार्खन्डियों का हक मार ले, सौ करोड की हेरा फेरी मामले में CID का सिकंजा, जार्खन प्रेटन विकास निगम लिमिटेड, जार्खन विधूत बित्रन निगम लिमिटेड वा जार्खन उर्जा उत्पाद, निगम लिमिटेड के खाते से करीब सौ करोड की हेरा फेरी मामले में हिरासत मिलिये गए चा साजिस करता बोकारों के रूद्र सिंग औरुप समीर कुमार तथा रांची के डिबडिह निवासी लोके स्वर सा औरुप लोके सामिल हैं गिर्जाप परसाज सिंग बिहार के पटना जिलेक के रूप सपूर थाना छेत्र में बेली रोड मकान संक्य 349 के निवासी हैं ज्यारखन का पहला ई-अस्पताल बना मानगो CHC स्वास्वंद्री बना गुप्टा ने बुद्धवार को सहरी समुदाइक स्वास्त केन मानगो में ई-अस्पताल सेवा का उत्राठन किया है इस मोके पर होने ने कहा है कि चिकित्सा के छेत्र में तकनीकी का इस्तिमाल कर मरियों को बेहतर सेवा देने का पर्यास किया जा रहा है उन्होंने कहा है कि पहले हम लोग बड़े बड़े अस्पताल में तकनीकी का उपयोग होता देख रहे थे कि जब भी किसी को प्रामवर्ज सलाह या फिर किसी तरह की जगुरत पड़ी तो वह सीधे संबंधित चिकित सक्ष संपर्क कर सकता है कलपना सुरेन ने मादूर्गे से बीजेपी नेता को सदबुधी देने की प्रातना की जामो नेता और गांडे विधाय कलपना सुरेन ने बीजेपी अध्यक्स बावलार्मांडी की ब्यान प्रकड़ी प्रतिक्रियादी है कलपना सुरेन ने बावलार्मांडी पर निशाना साथ है कि वह हेमन सुरेन की पतनी के साथ गांडे की महान जानता की प्रतिनिधित्व करती है कलपना यही नहीं रूकी बलिक बावलार्म ने कहा है कि मेरा नाम कलपना सुरेन है कलपना ने अपना परचा देते हुए कहा है कि मैं हेमा सुरेन की पत्नी होने के साथ गांडे की विधायक हूँ कलपना ने कहा है कि रायनीती में आने से पहले वह टीचर थी वह रायनीती में आना नहीं चाहती थी लेकिन बीजेपी के क परिवार कल्यान दिवस परिवार नियोजन प्रामर्स एवं जागरूपता कारक्रम आयोजीत किये जाएंगे स्वास्त बीमा योजना के निबंधन को सभी विभाग चलाएंगे अभियान राज सरकार के कर्मियों एवं सिवा निवरित कर्मियों को एक नौमबर से जहारखन राज स्वास्त भीमा योजना का लाब मिलना सुरू हो जाएगा भीमा का लाब प्राप्त करने के लिए पोटल पर निबंधन कराना अनिवार्य है इसके लिए सभी विभागों के द्वारा अभियान चला कर केंप कायोजन किया जाएगा ताकि कर्मियों वह सेवानिवरित कर्मियों के निबंधन किया जा सके स्वास्त भीभाग के प्रधान सचीव अजय कुमार सिंगने साभी अपरमुक सचीव पुलिस महानिदेशक सभी प्रधान सचीव सभी भी भागा अद्यक सभी आयोक्त और उपायोक्तों को बिस्तिरी तिसा निदेश भेजा है जिसमें उन्होंने कहा है कि राज कर्मियों सेवानिवरीत कर्मियों को स्वास्थ भीमा का लाब दिया जाना है इसके किरनोयन के लिए 30 सितमर को जारकन स्टेट आरोगे टीक एवां टार्टा ए आईजी एंसुरेस कंपनी के बीच एमयू किया गया है किसी भाजपा नेता ने राज्य का बकाया नहीं मांगा सीयम हमांत मुख्यमंत्री हमांत्रे ने एक स्पोस्ट के जरिये गुरुवार को भाजपा सांसुदों पर सवाल दागा है उन्होंने पोस्ट में जानता से सनवात करते हैं कि क्या कभी सोचा है कि किसी भाजपा नेता ने राज्य वास्यों का बकाया एक पण तिन छो लाग रुपए क्यों नहीं मांगा जार्खन ने पिछले तीन लोगसभा चुनाओं में 12, 14, 12, 14, 9, 14, 17 भाजपा को जीताये हैं फिर भी उ उन्होंने हम जार्खन्डियों का हक क्यों नहीं मांगा चैंपियान जूनियर राष्ट्रिय महिला होकी चैंपियंशिप में में जार्खन ने चैंपियन बनकर राजिक के खेल प्रेमियों को दुरगा पूजा का तोफा दिया है मुराबादी के इस्टो टर्फ एस्टेडियम में गुरुवार को खेले गए खितावी मुकाबले में ज्हारखन ने पिछले चेंपियन मद पदेश को तीन एक से पराजित कर लागातार 11 बार कोई नो कोई पदक अपनी जोली में डाल दिया है वहीं हर्याना ने उडिसा को दो एक से हरा कर दूसरी बार कासे जीता है बताज़े 2018 से लागातार फाइनल खेल रही ज्हारखन टीम के लिए स्वीटी डुक डुक सांती कुमारी और निरू कुलू ने एक एक गोल किये है सरकारी डॉक्टरों का आज से कारे बहिसकार पाकुड में डॉक्टर से मार पीट के बिरोध में राजे भर के चिकिसकों में रोज है जहासा के चिकिसकों ने दोस्रियों के गिरबतार करने की मांग को लेकर सुक्रवार से कारे बहिसकार का एलान किया है कारे बहिस्तकार के दोरन आक्समिक सेवाए पुरी तरह से बहाल रहेंगी जासा के सची उठाक और मित्यूम जाय कुमार सिंग ने बताया है कि पाकुर इस्थी सदर अस्पताल में हाल के दुनों में डॉक्टर के साथ मार पीट किया दूसरी घटना है उन्होंने कहा है कि हमने पाकुर पुलिस से मार पीट के सभी आरोपियों की गिरफतारी की मांग की है 12 अक्टूबर तक आरूपयों की रफ्तारी नहीं किया गया तो राजे भर के सभी अस्पतालों के डॉक्टर 13 अक्टूबर से पूरी तरह से हताल पर चले जाएंगे ज्यारखंड मौसम राजची समेत ज्यारखंड के कुछ हिस्तों में सुक्रवार को भी गरज के साथ बारिस होने के असार है राजधानी में सुबह के समय हलके बादल चाहे रहेंगे हलाकि दोपर में कुछ देर के लिए मौसम साफ हो सकता है लेकिन इसके बाद फिर हल के बादल चाहेंगे और आधे से एक घंटे ही कुछ जगों पर छिट फुट बारिश होगी वहीं गुरुवार को भी सहर में कुछ अस्थानों पहल की बारिश हुई है सरवादिक वर्सा रांची में 36.2 mm रिकोड की गई मौसम विभाग के नुसार राजे में आ रही दक्षिन की नम हवा में ज्यादा बदलाव नहीं हुआ है इस हवा में बदलाव के बाद ही मौसम के ठीक होने की उमीद है 12 अक्टूबर को खाडी के दक्षिनी भाग में एक साइकलोनिक सर्कुलेसन बन रहा है आने वाले समय में इसका आफर जार्खन पर भी पड़ सकता है मौराबादी में राम के बान से रावन का चूर होगा अहंकार पन्जाबी हिंदू विरादरी की ओर से मौराबादी मैदान में दस हारा परभब्य रावन दहन का कारकरम होगा उद्घाटन, सियम, हेमन, सुरेन करेंगे, केंदरी, राजमंत्री, संजाय, सेट, विदायक, सीपी, सिंग भी उपस्तित रहेंगे आयोजन की जनकारी देते हुए बिरादरी के अध्यक, सुधीर, उगल और कुनाल आजमानी ने बताया है कि समरों को भवे रूप देने के लिए अस्थानिय लोग कलाकारों के साथ साथ उतर परदेश की कलाकार को बुलाया गया है ये जिवन्त जहाकी की प्रस्तूति देंगे चात्रा में टीपी सी उग्रवादी धेर चात्रा पुलिस और टीपी सी उग्रवादी के विज मुटभेड हुए है या घटना बुद्धवार की रात वसिष्ट नगर जोरी थाना चेत्र के बॉर्डर परिस्थीत गन्योत्री जंगल में हुई यहां एस्पी बिकास पांडे को मिली गुप्त सुचना के अधार पर संदीप सुमन के नेतिवत में सर्च अभियान पर निकली पुलिस टीम का सब्जोर्र कमांडर हरेंद्र गांजु दस्ते के साथ मुटभेड हुई है इस मुटभेड में दोनों और से गोलिबारी हुई जिसमें हरेंद्र गांजु और इस्वरी गांजु नाम का दो उगरवादी मारा गया है साथी महेंद्र भोकता नाम का एक उगरबादी गिरफतार हुआ है भाजपा के पंच प्रण से हतासा में है हेमंत बावुलार्मरांडी बीजेपी के परदेश अध्यक्ष बबलमंडी ने कहा है कि राज की महिलाओ के बीच गोगो दिदी युजना की सवी कारेता को देखकर सियम हेमंद्र और बिधाय कल्पना सुरेन बॉकलाहट में है हेमंद्र गोगो दिदी युजना का दूस प्रचार कर रहे है सरकारी अधिकारियों के माध्यम से भाजपा करकरताओं को डराने धामकाने का प्रयास कर रहे हैं भाजपा करकरता हेमंद की गिदरभग की से डरने वाले नहीं उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि पिछले पाच सलों में जानता के साथ जुठा वादा करने वाले हेमंद को जार्खन की जानता करार जबाब देगी भाजपा के पंच प्रन की घोषना से भी हेमंद सुरेन हतासा में है जार्खन की युवाओ को नौकरी के लिए तरसने वाले मौत के मुह में सुलाने वाले हेमंद अपनी निश्चित हाद दे कर बोखला चुके है फरजी अकाउंट में डालने के लिए केंद्र सरकार नहीं देगी पैसा बिजेपी जार्खन भाजपा के परदेश प्रवक्ता अजय साह ने मुख्यमंद्र हमंसुरेन द्वारा केंद्र से एक लाग छाती से रकोर रुपए के बकाय रासी मांगने पर प्रतिक्रिया दी है और कहा है कि मुख्यमंद्र राज को प्रभावी धंग से चलाने में असफल रहे हैं उनके पास कोई भी ऐसी योजना नहीं है जीन है उन्होंने पांच साल पहले सुरू किया हो और जिसका लाब अवराज की जानता को मिल रहा हो वे केवल हाल के महिनों में जल्दी बाजी में लागू की गयोजनाओ के अधार पर वोट मांग रहे हैं अपने कारेकाल के अमतिम दिनों में अपनी भी फलताओ का दोस्त केंद्र सकापर मढ़ने की कोशिस कर रहे हैं केंद्र से जारखन को मिलने वाले फंट के बारे में कहा है कि केंद्र सरकार ने हमेशा जारखन को उसकी मांग से अधिक बीतिय साहता दी है नितिन कटकरी ने भी सुरजनिक रूप से कहा था कि केंद्रिस सरकार जारखन को धन देने के लिए त्यार है लेकिन हेमन सुरेन सरकार के अधिकारी सड़क बनाने के बजाए पैसे बनाने में अधिक जिल्चस्पी ले रहे हैं धन्यवाद